आज ग्रैंड लीग जीतने वाला दिन है। क्यों ग्रैंड लीग जीतने वाला दिन है? क्योंकि आज पाकिस्तान वर्सेस कनाडा का मैच है और बेचारा कनाडा कनाडा बेचारा पिस जाएगा। अब क्यों पिसेगा? क्योंकि पाकिस्तान यूएसए से हार गया। पाकिस्तान जो बचा खुचा था वो इंडिया से हार के अपना बेइज्जती कर लिया। तो भाई सारा गुस्सा निकालेगा किस पे? कनाडा पे। और आपको बता दूं, आप अगर आप लोग बाबर आजम और शाहीन को कैप्टन वाइस कप्तान बना रहे हो ना तो पछताओगे। बोलो क्यों? क्योंकि जब भी कोई ऐसे टीम के साथ मैच होता है जो पाकिस्तान से थोड़ा सा कमज़ोर होता है, भाई साहब कमज़ोर तो आप किसी को समझ ही नहीं सकते हो। लोग तो यूएसए को बोल रहा था कि पाकिस्तान पाकिस्तान वन साइडेड जीतेगा, लेकिन यूएसए ने पाकिस्तान को वन साइडेड हरा दिया। तो कमज़ोर तो आप कनाडा को भी नहीं समझ सकते हो, क्योंकि कनाडा ने आयरलैंड को हराया है। लेकिन फिर भी फिर भी अगर पहले पाकिस्तान बॉलिंग करता है तब तो सारा गुस्सा कनाडा पे निकालने वाला है। और आपको बता दूं, पाकिस्तान का बाबर आजम से बेटर जो परफॉर्मेंस करता है, परफॉर्मेंस का छोटी टीम के अगेंस्ट में आपको पता है फ़खर जमान चलता है, रिजवान चलता है, उस्मान खान चलता है। और फ़खर जमान अगर वन डाउन बैटिंग आया ना, मैं तो बोलता हूँ सबसे ज़्यादा कैप्टन आप फ़खर जमान को बना सकते हो, क्योंकि जब भी छोटी टीम के साथ मैच होता है ना, फ़खर जमान बैंड बजा देता है। बैंड क्या बजाता है, वो छोटी टीम के साथ ही मारता है, बाकी तो मार पाता नहीं है वो। इंडिया के साथ तो उसका टाटा फिस हो जाता है। और वही बात कर लेते हैं भाई साहब, मैंने क्लियरली बोला था इंडिया और पाकिस्तान के मैच में कि बाबर आजम रोहित शर्मा फ्लॉप होगा, दोनों फ्लॉप हुआ था। कल के मैच में मैंने साउथ अफ्रीका के प्लेयर के बारे में क्लियरली बोला था कि रबाडा दो विकेट लेगा, लिया। नसीम नसीम शाह सॉरी बोलते हैं, नसीम शाह तो मैंने पाकिस्तान के अगेंस्ट में बोला था कि विकेट वो इंडिया के अगेंस्ट में विकेट लेगा, उसने लिया था। आ, कल का मैच अगर आप देखोगे ना, नॉर्किया के बारे में मैंने क्लियरली बोला था कि भाई नॉर्किया का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, बांग्लादेश के अगेंस्ट में पक्का वो विकेट लेगा, मेरी टीम का कैप्टन था। केशव महाराज के बारे में मैंने बोला था केशव महाराज को कोई भी टीम में नहीं रखेगा, पक्का रखना। और विकेट कीपिंग में हेनरी क्लासन के बारे में बताया था कि अगर पहले बैटिंग करे तो हेनरी क्लासन आपको ठीक ठाक पॉइंट देने वाला है। और सबसे बेहतरीन जो प्रेडिक्शन दिया था वो ये दिया था कि इंडिया और पाकिस्तान के मैच में जैसे जैसे हुआ था सेम टू सेम आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, दोनों तरफ से विकेट दमादम गिरेगा और फास्ट बॉलर दबा के विकेट लेने वाला है। वही हुआ था और आज भी वही होगा, क्योंकि सेम पिच पे सेम ग्राउंड पे मैच होने वाला है। और अगर थोड़ा सा पिच डिफरेंट हुआ तो वो मैं आपको लाइव सेशन में बता दूंगा। छः बज के पंद्रह मिनट पे मैं लाइव आ जाऊंगा, तो आप हमारे लाइव सेशन से जुड़ जाना, ठीक है, वहाँ पे बता दूंगा। और बाकी हम आपको Telegram पे भी पिच रिपोर्ट बता देंगे। लेकिन आज ग्रैंड लीग जीतने वाला दिन है, क्योंकि आज देखो, आज सिंपल बात करता हूँ, जीतेगा तो पाकिस्तान, ये तो खैर कंफर्म है, क्योंकि देखो अब भाई तीन तीन बार लगातार हार नहीं सकता, और अगर तीन बार लगातार हारा तो इसकी जो बेइज्जती होगा ना, मुझे लग रहा है कि अगर ये पाकिस्तान गया ना तो इसकी क्या कहानी होगा कुछ सोच नहीं सकते। ऐसे ही तो बहुत ज़्यादा गालियाँ पड़ रहा है। मैंने देखा भाई, अगर हमारे हमारे अगर इंडिया के प्लेयर अगर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करता ना, तो थोड़ा सा अगर देखोगे ना, थोड़ा सा क्रिटिसाइज करता है, थोड़ा सा क्रिटिसाइज करता है, लेकिन ज़्यादा नहीं करता है, हल्का सा ट्रोलिंग वगैरह होता है थोड़ा सा। लेकिन अगर पाकिस्तान का प्लेयर अगर इंडिया के अगेंस्ट में हार जाता है और अगर यूएसए के जैसे टीम के साथ अगर हार जाता है ना, तो भाई साहब गालियाँ देता है, वहाँ के जो पब्लिक है ना बहुत ज़्यादा गालियाँ देता है। अब क्या ही बोलें, ये सारे मैंने न्यूज़ चैनल पे देखा था, उसी का जो जितने ऑफिशियल न्यूज़ चैनल है वही लोग बता रहा है, तो फिर मैं क्यों ना बताऊं आपको। तो पाकिस्तान जो है ना आज बेहतरीन खेलेगा और उसका फ़ायदा हमें उठाना है। हमें अपनी टीम में कैप्टन वाइस कप्तान बनाना है ऐसे प्लेयर को जिनको लोग इग्नोर कर रहा है। अगर इग्नोर नहीं भी कर रहा, टीम में रख भी रहा, तो शायद उसको कैप्टन वाइस कप्तान लोग नहीं बनाएगा। तो हम ऐसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कप्तान बना के हम आज grand league small league one sided जीत सकते हैं। बाकी देखो जो फाइनल टीम है वो हम Telegram पे ही देते हैं, तो Telegram का लिंक आपको कहाँ मिलेगा, वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में, वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में जाओगे ना, आपको Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, आप क्लिक करके हमारे Telegram से जुड़ जाना है, जहाँ पे मैं फाइनल टीम देता हूँ, टॉस अपडेट देता हूँ, पिच रिपोर्ट देता हूँ और बहुत सारे ऑफर्स, बहुत सारे गिवे हम प्रोवाइड करते हैं Telegram पे। तो Telegram से जुड़ना मत भूलना भाई, फटाफट जाके Telegram से जुड़ जाओ। Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हो, सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो। सर्च क्या करना है आपको बताता हूँ। Telegram ऐप पे जाना, बिना स्पेस डाले हुए, कोई भी स्पेस नहीं लिखना, बिना स्पेस डाले हुए लिखना at the rate K U M A R five zero eight T F C E, Kumar five zero eight T F C, ये आपको लिखना है। The fantasy cricket expert होता है इसका मतलब, ठीक है, टी एफ सी। तो ये आपको लिखना है बिना स्पेस डाले हुए। आपको चार लाख के आसपास Telegram चैनल दिखाई देगा, तीन लाख संतानवे हज़ार के आसपास आपको Telegram चैनल दिखाई देगा, उसमें जाके ज्वाइन हो जाना, ठीक है, जहाँ पे मिलेगा आपको बेहतरीन टीम और आप स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हो। आगे विनर का नाम अनाउंसमेंट करने से पहले बताता हूँ, आज के वीडियो में भी विनर है, आप बन सकते हो। फटाफट कमेंट करो, एक एक कमेंट करो, तीन लोग विनर बनेगा, एक को स्मार्ट वॉच मिलेगा, दो को एयर ड्रॉप मिलेगा। तो फटाफट नीचे कमेंट करो और लाइक कर देना। आज का लाइक का टारगेट बीस हज़ार रखते हैं, होप देखते हैं आप लोग पूरा करते हो नहीं करते हो। और कल के वीडियो का जो विनर था वो आप देख सकते हो, कोई कोहली चैंपियन 9306 करके है। Hi Kumar sir, I am big fan, आपका यूनिक ग्रैंड लीग प्रेडिक्शन से हमने काफ़ी रुपए जी, जीते हैं, proud of you sir, thank you. इसको वॉच मिला है। और यहाँ पे देखोगे सुबह मंडल करके कोई है, वो उसने भी लिखा है कि आप हंड्रेड परसेंट बेस्ट बेहतरीन बताते हो, तो इसको मिला बोर्ड का एयर ड्रॉप। बाकी कुमार भाई बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करता है, उनकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है, तो इस भाई को मिला है बोर्ड का एयर ड्रॉप। बाकी देखो अगर इनमें से आप हो, अगर आपका कमेंट है तो प्लीज़ अपने कमेंट के नीचे अपना फ़ोन नंबर डाल देना, हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगा और आपके घर ये प्रोडक्ट डिलीवर हो जाएगा। कोरियर चार्ज हमारे तरफ से होता है, प्रोडक्ट चार्ज हमारी तरफ से होता है, आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं, एक रुपया भी देने की ज़रूरत नहीं, सारे हमारी तरफ से होता है, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करें।
और गिवे जीते, ठीक है। बा-, बात करते हैं वेन्यू के बारे में। भाई साहब इस पिच पे 100 रन बनाना मुश्किल हो रहा है आज के टाइम में। मैंने पहले ही बोल दिया था जब आईपीएल में हमारा जब, अ, बहुत अच्छा लाइव जाता था, बहुत ज़्यादा हम हमारे वीडियो आप लोग देखते थे, तब भी मैंने बता दिया था कि भाई यहाँ पे दो दो सौ ढाई ढाई सौ रन बन रहा है आईपीएल में, लेकिन वर्ल्ड कप का न्यूयॉर्क का जो पिच है ना वो बहुत डेड पिच है। और अगर न्यू पिच भी है ना, वहाँ का पिच में ज़्यादा अगर देखोगे ना, मतलब बाउंसिंग तो देखने को मिलता मिलता है। अगर बात करते हैं वहाँ पे तो फास्ट बॉलर को दबा के हेल्प मिलता है, तो यहाँ पे रन बनाना बहुत मुश्किल है। और अगर पहले कनाडा बैटिंग किया तो मैं आपको बता दे रहा हूँ 100 रन भी नहीं बनेगा, 100 रन भी नहीं बनेगा, मैं पहले बता दे रहा हूँ। और अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग किया तो डेढ़ सौ, एक सौ तीस, चालीस के आसपास रन बनने वाला है, डेढ़ सौ के आसपास रन बनेगा। तो अगर पाक-, पहले पाकिस्तान अगर बैटिंग किया, पाक अगर बैटिंग किया तो 140 से लेके 150 मान लो आप। और अगर कनाडा बैटिंग किया तो 100 के अंदर रन बनते हुए दिखाई देगा, क्योंकि आज के मैच में खूंखार टाइप का बॉलिंग करेगा पाकिस्तान के बॉलर और अपना गुस्सा निकालेगा कनाडा जैसे छोटी टीम के साथ, ठीक है। छोटी तो नहीं समझ नहीं बोल सकते हो क्योंकि वर्ल्ड कप जब खेल रहा है तो आप उसको छोटी नहीं बोल सकते हो, लेकिन फिर भी कनाडा थोड़ा सा तो है ही पाकिस्तान से नीचे, तो कनाडा के अगेंस्ट में गुस्सा निकालेगा और उसका फ़ायदा हम लोग को उठाना है आज के मैच में। अगर आज नहीं उठा पाया तो फिर कभी नहीं कभी नहीं उठ-, उठा पाओगे। तो यहाँ पे पूरी तरीके से बॉलिंग, बॉलिंग को हेल्प मिलेगा। मैं आपको एक ग्राफ के अकॉर्डिंग समझा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एक सर्कल लेता हूँ, छोटा सा सर्कल बनाता हूँ ऐसे करके राउंड, ठीक है। ये राउंड सर्कल बन गया, ऐसे करके बन गया। मैं सिंपल बता रहा हूँ, अगर पाकिस्तान अगर पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग करे तो पता है ग्राफ कैसा रहेगा, ऐसे करके ऐसे करके, और सिंपल से बात करते हैं, ऐसे रहेगा, ऐसे और ऐसे रहेगा। जिनमें से जो सबसे ज़्यादा जो दिख रहा है ना, ये 70%, ये मिलेगा फास्ट बॉलर को हेल्प, पेसर्स को हेल्प। और जो यहाँ पे जो दिख रहा है ना, जो बाकी 10% जो बच रहा है, 10% और 20%, ये बैटिंग डिपार्टमेंट और ये स्पिन, स्पिन डिपार्टमेंट। 70% फास्ट बॉलर को यहाँ पे हेल्प मिलने लगा आज के टाइम में, अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करे। लेकिन अगर पा-, पाकिस्तान पहले बैटिंग करता है तो ग्राफ क्या होगा मैं ब-, बताता हूँ। अगर प-, पहले पाकिस्तान बैटिंग करता है ना तो पिच ऐसे बिहेव करेगा, आपको बताता हूँ पिच क्या मतलब बॉलर ऐसे करेगा, ऐसे करके, ऐसे और ऐसे, जिनमें से आपको लगभग लगभग 40% बैटिंग डिपार्टमेंट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखोगे 40% फास्ट बॉलर और 10% स्पिनर, दस परसेंट स्पिनर। तो फास्ट बॉलर, स्पिनर और बैटिंग डिपार्टमेंट। ये अगर ये अगर पाकिस्तान अगर पहले आ, बैटिंग किया, पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग किया ये रहेगा, और पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग किया तो ये हो जाएगा थोड़ा कम, ये बीस परसेंट हो जाएगा, ये सत्तर परसेंट हो जाएगा, फास्ट बॉलर सत्तर परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फास्ट बॉलर को दबा के हेल्प मिलता है। बाकी अगर और ऑफिशियल पिच रिपोर्ट चाहिए तो टॉस के टाइम हम आपको Telegram पे अपडेट कर देंगे। Telegram का लिंक वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दिया हूँ और लाइव सेशन में भी बता दूंगा। बाकी यहाँ पे देखोगे ना तो छः मैचेस हुआ है सेम पिच पे, ठीक है। न्यूयॉर्क के जो पिच है ना, सेम पिच पे छः मैच हुआ है, जिसमें कि फर्स्ट बैटिंग करने वाला चार बार, सेकंड बैटिंग करने वाला दो बार जीता है। और यहाँ पे जो सबसे हाईएस्ट रन बनाया है अभी तक इंडिया, इतना रन अभी तक कोई बना नहीं पा रहा है। कैसे बना दिया था इंडिया उस दिन पता नहीं भाई, एक सौ बेरासी रन वार्म अप मैच में बनाया था बांग्लादेश के अगेंस्ट में। अब तो बन भी नहीं रहा है यहाँ पे, एक सौ पचास रन भी नहीं बन रहा है, ठीक है। आपने कल का मैच में देख लोगे, साउथ अफ्रीका जैसा टीम सोचो कितना एक सौ तेरह या कितना रन बनाया था, वो भी बांग्लादेश डिफेंड नहीं कर पाया। अब बताओ यार, चेंज नहीं कर पाया। अब बताओ स्कोरिंग पैटर्न की बात करते हैं, यहाँ पे एक सौ पचास से नीचे पाँच बार रन बना है, बाकी एक ही बार बना है एक सौ अस्सी के आसपास, वो भी इंडिया ने वार्म अप में बनाया, बाकी सब एक सौ पचास से नीचे रन बनाए। चार मैच का अगर रिकॉर्ड उठा के देखते हैं, चार मैच का रिकॉर्ड, अभी recently South Africa versus Bangladesh का मैच खेला गया, जिसमें कि एक सौ तेरह रन बनाया, एक सौ तेरह रन बनाया, नौ दस जून को यह मैच खेला गया, कल ही मैच तो खेला गया था, जिसमें कि एक सौ तेरह रन बनाया साउथ अफ्रीका ने, छः विकेट गिरा था, और बांग्लादेश एक सौ नौ रन बना पाया, सात विकेट गिरा, ठीक है। ये मैच कौन जीता? साउथ अफ्रीका। और देखोगे तो भाई साहब नौ विकेट लिया था फास्ट बॉलर ने, स्पिनर को मिला था चार विकेट, जिनमें से केशव महाराज जो इंपॉर्टेंट था, हमारा ट्रम्प कार्ड प्लेयर था। इधर से बात करें नौ जून दो हज़ार चौबीस, जिस दिन मेरा बर्थडे था, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच, इंडिया ने एक सौ उन्नीस रन बनाया था। मैं तो साढ़े ग्यारह बजे सो गया था, क्योंकि मैंने आप लोगों को प्रेडिक्शन दिया था कि इंडिया जीतेगा, लेकिन मेरा दिमाग लगा पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, मैं तो दे, देख नहीं पा रहा था भाई, इतना कम रन बना था। फिर भाई साहब जो कहानी उल्टा हुआ, पाकिस्तान एक सौ तेरह रन ही बना पाया, सात विकेट गिरा था, जिसमें फास्ट बॉलर को मिला था भाई साहब पंद्रह विकेट, स्पिनर को सिर्फ एक विकेट मिला था। तो स्पिनर के लिए यहाँ पे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। स्ट्रॉन्ग टीम है आज पाकिस्तान, तो शायद इमाद वसीम विकेट ले जाए, लेकिन अगर देखोगे तो बहुत कम स्पिनर विकेट लेता है। कनाडा वर्सेस आयरलैंड का मैच खेला गया था, यहाँ पे कनाडा ने एक सौ सैंतीस रन बनाया। अब बताओ पाकिस्तान साउथ अफ्रीका से ज़्यादा रन यहाँ पे कनाडा ने बनाया। अब ये सोच सकते हो, कनाडा एक सौ सैंतीस रन बनाया था, लेकिन आयरलैंड के अगेंस्ट में बनाया था। लेकिन आयरलैंड के पास भी बहुत खतरनाक बॉलर है, जैसे कि जे लिटल है, मार्क अदर है, भाई सब देख सकते हो उसके पास भी क्या लेवल का बॉलर है, फिर भी एक सौ सैंतीस रन बनाया था कनाडा। तो आप कनाडा को उतने कमजोर मत समझना, लेकिन हाँ पाकिस्तान का गुस्सा निकालेगा कनाडा पे, ये चीज़ तो कंफर्म है। नौ विकेट फास्ट बॉलर को मिला था, तीन विकेट मिला था स्पिनर को। तो यहाँ पे देखोगे ना छः छः बारह तेरह, तेरह विकेट गिरा है तेरह विकेट। यहाँ पे देखोगे तो सोलह विकेट गिरा है, क्योंकि दस और सात, सत्रह विकेट गिरा है। यहाँ पे सत्रह विकेट गिरा है पाकिस्तान वाले मैच में। इस मैच में देखोगे साथ साथ चौदह विकेट गिरा है। और यहाँ पे अगर देखोगे आयरलैंड वर्सेस इंडिया का मैच हुआ था, जिसमें कि फास्ट बॉलर ने नौ विकेट लिया था और स्पिनर को मिला था दो विकेट, यहाँ पे मिला था बारह विकेट। अब आप एक चीज़ ध्यान दो कि तेरह विकेट, चौदह विकेट, सत्रह विकेट और बारह विकेट। तो आज अगर पहले का, अगर कनाडा अगर पहले बॉलिंग करता है तो लगभग पंद्रह सोलह विकेट गिरेगा, सोलह विकेट। और अगर पहले पाकिस्तान बॉलिंग करता है तो फिर फिर पाकिस्तान का बैटिंग ऑर्डर आज ठीक ठाक बैटिंग करेगा, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा विकेट गिरेगा, एक दो दो तीन विकेट तो गिरेगा गिरेगा। तो ऑलमोस्ट आप ये समझ लो कि तेरह विकेट आज गिरेगा, ठीक है, अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करता है। और जिनमें से अगर आप बीस में से तेरह घटा देते हो तो बचता है कितना, सात, क्योंकि दोनों टीम की तरफ से दस दस विकेट गिरता है, सात विकेट। तो कहीं ना कहीं बैटिंग डिपार्टमेंट तब अच्छा करेगा जब पाकिस्तान पहले बैटिंग करेगा, लेकिन बॉलिंग डिपार्टमेंट यहाँ पे बहुत बेहतरीन करने वाला, इससे आपको आइडिया लग गया होगा। पेसर्स को यहाँ पे बयालीस विकेट, स्पिनर को सिर्फ दस विकेट मिला है। और फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग के मुताबिक फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट गिरता है। ये आज रोल है ही नहीं। अगर आज पाकिस्तान पहले बॉलिंग करता है तो ये समझ लो कि आज नसीम शाह, शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, ठीक है, और अगर देखोगे मोहम्मद आमिर, इमाद वसीम, ये पांचों बॉलर विकेट लेगा। लेकिन जिनमें से सबसे ज़्यादा क्या कौन विकेट लेगा वो हम आ, आगे आपको बताएंगे। पाकिस्तान का मैच है तो my11circle आपके लिए फिर से गिवे लेके आया है। गिवे मतलब नहीं, आपके लिए ऑफर लेके आया है। एक रुपया में एक टीम, दो रुपया में दो टीम लगा सकते हो मेरे रेफर से। अगर पहली बार डाउनलोड करोगे तो इसका फ़ायदा उठा सकते हो, दो रुपया में दो टीम लगा सकते हो। लेकिन यही टीम अगर आप पहले आपने my11circle download कर रखा है पहले, और अगर आप खेलोगे तो नाइन्टी एट रुपीज़ लगेगा। नाइन्टी एट रुपीज़ का मेगा कॉन्टेस्ट अगर आप ज्वाइन करते हो, फर्स्ट प्राइज एक करोड़ होगा। फर्स्ट आओगे तो एक वन सीआर मिलेगा, अगर नहीं भी आओगे, अगर आप विनिंग जोन में भी रहोगे तो नाइन्टी एट रुपीज़ आपके रिफंड आ जाएंगे, जो आप मतलब विनिंग जोन में रहोगे। और लॉस में रहोगे तब तो लॉस हो जाएगा। लेकिन अगर आप पहली बार डाउनलोड करोगे मेरे रेफरेंस से my11circle, तो आपको दो रुपया, दो रुपया में टीम लगाने का मौका मिलेगा। नाइन्टी एट रुपीज़ नहीं लगेगा, सिर्फ दो रुपया लगेगा। और अगर आप विनिंग आ जाओगे तो नाइन्टी एट तो वापस आएगा, और फर्स्ट आओगे तब तो एक करोड़ वो तो है ही, ठीक है। तो my11circle अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फर्स्ट कमेंट में लिंक है, डाउनलोड कर लेना। और अभी डाउनलोड करोगे तो आपको फ़ायदा क्या मिलेगा, पंद्रह सौ का बोनस मिलेगा, इंस्टेंट मिलेगा। उसके बाद एक करोड़ फर्स्ट प्राइज हर दिन होता है यहाँ पे, और बीस परसेंट एक्स्ट्रा deposit कैश भी मिलता है एक्स्ट्रा। मतलब पहली बार deposit अगर आप करते हो ना, दो सौ पे दो सौ चालीस, पाँच सौ पे छः सौ, हज़ार पे बारह सौ, मतलब deposit आपको फ़ायदा मिल रहा है बीस परसेंट पहली बार deposit करने पे। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना अगर नहीं किया हो। बाकी प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, मुझे लग रहा है कि शायद आज के मैच में प्लेइंग इलेवन में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा।
हो सकता है कि आज के मैच में सेम आयुब को खिला सकता है शादाब खान की जगह। अगर पहले पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग किया तो सेम आयुब आ सकता है, सेम आयुब आ सकता है बैटिंग करने थोड़ा सा ऊपर या तो, ठीक है। अब बोलोगे क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के पास एक होप है सुपर एट में जाने के लिए, क्वालिफाई करने के लिए पाकिस्तान के पास एक सिर्फ होप बना हुआ है, क्योंकि अभी तक दो मैच खेला है, दोनों के दोनों लॉस किया है, ठीक है। तो पाकिस्तान को बड़े मार्जिन से जीतना पड़ेगा। अभी जितने मैचेस मैचेस बचे हैं ना, आयरलैंड और कनाडा के साथ मैच बचा है, तो जितने मैचेस बचा है पाकिस्तान को लगातार अभी फ़िलहाल अच्छे अच्छे पॉइंट से और पॉइंट टेबल अपना ऊपर करना पड़ेगा, नेट रन रेट ऊपर करना पड़ेगा। नेट रन रेट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, नेट रन रेट क्वालिफाई करने के लिए नेट रन रेट देखा जाता है, क्योंकि अगर मान लो दो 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 मैच दोनों जीता, मान लो पाकिस्तान जीता और यूएसए भी, मान लो दो यूएसए ऑलरेडी जीत चुका है, यूएसए जीत चुका है, ठीक है, तो नेट रन रेट देखा जाएगा कि किसका नेट रन रेट सबसे ऊपर है। तो इसलिए पाकिस्तान आज सेम आयुब को लाया जा, सेम आयुब को आज खिला सकता है, और अगर वो खेला और ओपनिंग किया तो ट्राई कर लेना आज ग्रैंड लीग में, ठीक है। बस एक यही चेंजेस होगा और ज़्यादा कोई चेंजेस होगा नहीं। इधर से बात कर लेते हैं, इधर से कोई चेंजेस नहीं होगा क्योंकि कनाडा पिछला मैच बढ़िया खेला था, तो कनाडा अपने अपने टीम में कोई चेंजेस करे, करेगा नहीं। इसके पास दो जो मेन बॉलर है, एक कलीम साना और एक गॉर्डन, ये दोनों अच्छा बॉलिंग कर लेता है। बाकी अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे शायद बिन जफर जो कि स्पिनर है, स्पिनर को उतना हेल्प मिलते नहीं है, लेकिन हाई लीगर डिलॉन जो है ये एक ठीक ठाक बॉलर है। आगे चलते हैं हम लोग पाकिस्तान के प्लेयर के बारे में समझते हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान के प्लेयर का सारे ओपनर को अपनी टीम में रख लेना है। सबसे पहले तो सबसे पहले बाबर आजम को आई ट्राई कर लेना है। बाबर आजम कनाडा के अगेंस्ट में खेला नहीं है, इस मेन्यू पे इस मेन्यू पे तेरह का एवरेज रिकॉर्ड है, लेकिन यहाँ पे देखोगे एक मैच चौवालीस रन का पारी भी खेला था यूएसए के अगेंस्ट में। तो बाबर आजम को रख लेना है। अगर पहले बैटिंग करता है तो कैप्टन बनाना है, नहीं बनाना है, कैप्टन नहीं बनाना है, कैप्टन आपको रिजवान को ही बनाना है, ठीक है। अगर पहले पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग करे तो आज के मैच में रिजवान को कैप्टन बनाना है। ये दो मैचों से चला नहीं है, अगर देखोगे इंडिया के अगेंस्ट में भी इकतीस रन का पारी खेला। आज के मैच में रिजवान अगर पहले बैटिंग करता है तो पचास से प्लस रन बनाते हुए दिखाई देगा रिजवान, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बाबर आजम और रिजवान में से बाबर रिजवान आपको सबसे पहले पिक करना है, लेकिन पिक तो दोनों को रखना है, चाहे ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो, दोनों को अपनी टीम में रखना है। लेकिन बेहतरीन जो परफॉर्मेंस करके देगा वो रिजवान देगा, क्योंकि ये आपको विकेट कीपिंग भी करके देगा। विकेट कीपिंग से आज पक्का बहुत ज़्यादा पॉइंट देने वाला है, ठीक है। ऊपर से बैटिंग आपको कुछ ना कुछ बैटिंग से आपको पचास के आसपास रन, मतलब ठीक ठाक आपको पॉइंट देगा आज रिजवान अगर पहले बैटिंग किया।
लेकिन बॉलर सबसे बेहतरीन कैप्टन आज बॉलर ही रहने वाला है, ये तो है ही। बाकी रिजवान सेफ कैप्टन वाइस कप्तान है, ये चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि आपको अगर लग रहा है कि कौन सा बॉलर कितना विकेट ले जाएगा कुछ कंफर्म नहीं है। शाहीन भी तीन विकेट ले जाए, हो सकता है नसीम शाह भी तीन विकेट ले जाए, या तो आमिर तीन विकेट ले जाए, या तो हारिफ ले जाए। तो उस कन, उस कंडीशन में आप रिजवान को एक सेफ कैप्टन वाइस कप्तान चूज कर सकते हो, तो जो आपको कम से कम नहीं तो पचास साठ सत्तर अस्सी पॉइंट दे दे देगा आपको, ठीक है, रिजवान, ठीक है। मेरा प्रेडिक्शन ये है। उस्मान खान अगर आज खेला तो अपना गुस्सा निकालेगा और उस्मान खान, क्योंकि पीएसएल में अच्छा खेलता था, पीएसएल में तभी इसका सिलेक्शन हुआ। पाकिस्तान सुपर लीग जो होता है ना मैच, जैसा आईपीएल होता है वैसे वहाँ पे बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा था उस्मान खान, इसलिए इसको इसका सिलेक्शन भी हुआ। तो आज मुझे लग रहा है उस्मान खान शायद खेल सकता है, और अगर ये नहीं खेला और मान लो शादाब खान को भी खिलाने का कोशिश किया, तब हो सकता है कि उस्मान खान की जगह सैम आयूब खेले, या तो शादाब खान की जगह सैम आयूब खेल सकता है, और वन डाउन अगर आए या तो ओपनिंग कर सकता है। हो सकता है बाबर आजम वन डाउन आए और सैम आयूब और मोहम्मद रिजवान ओपनिंग करे, ऐसा भी हो सकता है। या तो अभी तो कुछ कंफर्म नहीं बता सकते ना, लेकिन फिलहाल जो भी खेले चार नंबर तक का बैटिंग डिपार्टमेंट आपको रखना है, ठीक है, चार नंबर तक। तो उस्मान खान ये भी इंपॉर्टेंट है। फ़खर जमान हमेशा छोटी टीम के अगेंस्ट में, हमेशा अपने से छोटी टीम के अगेंस्ट में फ़खर जमान हमेशा बैटिंग अच्छा कर लेता है। ये जो परफॉर्मेंस आपको दिख रहा है अठहत्तर रन पैंतालीस रन, ये सब वही टीम के अगेंस्ट में ये परफॉर्मेंस करके देता है। बाकी अगर देखोगे ना बड़े टीम के अगेंस्ट में इसका टें टें फिस हो जाता है, टें टें फिस, क्योंकि हिट एंड मिस प्लेयर है। फ़खर जमान जो है ना वो हिट एंड मिस प्लेयर है, बहुत तेजी से आउट होता है। ये इंडिया के अगेंस्ट में जिंदगी में कभी नहीं चलता है, कभी नहीं चलता है। तो फ़खर जमान जो है ना ऐसी टीम के अगेंस्ट में चलता है जिन, जिन जो मतलब अगर देखोगे ना जैसे कनाडा हो गया, यूएसए के अगेंस्ट में भी फ़खर जमान फ्लॉप था, क्योंकि यूएसए का भाई यूएसए तो पाकिस्तान से बेटर टीम दिख रहा है मेरे को आज के टाइम में, ठीक है। लेकिन हाँ फ़खर जमान अगर आज पहले पाकिस्तान बैटिंग करता है ना, अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग करता है तो फ़खर जमान को ड्रॉप मत करना, वरना बहुत पछताओगे, मैं पहले बता दे रहा हूँ। क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है कि अगर ये रन बनाता है ना तो ये सौ रन भी बनाने का क्षमता रखता है, बहुत तेज़ी से रन बनाता है, और ख़ास करके अपने से कमज़ोर टीम के अगेंस्ट में ये बहुत तेज़ी से रन बनाता है, ठीक है। ये लोग बस वही कमज़ोर टीम टीम के साथ खेल खेल के पिछले दो तीन साल पहले और नंबर वन हो गया था, ठीक है, बस यही यही कहानी है। और विराट का बैटिंग चल नहीं रहा था चार साल, तब बाबर आजम आईसीसी रैंकिंग में वन पे चला गया था, पाकिस्तान भी थोड़ा ऊपर चला गया, तो अपने आप को वही बात है फुदकने लगा था, जैसे मेढक मेढक नहीं फुदकते हैं वैसे फुदकने लगा था। लेकिन भाई साहब पाकि विराट का भी फॉर्म आ चुका है, रोहित रोहित शर्मा का भी फॉर्म आ चुका है। भले वर्ल्ड कप में अभी दो, दो मैचों में विराट कोहली फ्लॉप था, लेकिन अब जिताएगा वर्ल्ड कप जो है ना वो विराट कोहली जिताएगा, देख लेना आगे चल के विराट कोहली ही परफॉर्मेंस करके वर्ल्ड कप जिताने वाला है। इस बार वर्ल्ड कप इंडिया ही जीतेगा, ठीक है। तो दिल थाम के बैठो, इंडिया वर्ल्ड कप जीतेगा इस बार। तो फ़खर जमान इंपॉर्टेंट है, बाबर आजम और रिजवान इंपॉर्टेंट है, उस्मान खान भी इंपॉर्टेंट है, ये चारों बैटिंग डिपार्टमेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी वेन्यू वेन्यू की ज़्यादा बातें करेंगे नहीं, क्योंकि वेन्यू वेन्यू के बारे में ज़्यादा बात करके कोई फ़ायदा नहीं है। वैसे परफॉर्मेंस तो किसी का बेहतरीन नहीं है, सिर्फ रिजवान को और बाबर को छोड़ के, बाकी दोनों के दोनों चारों इंपॉर्टेंट है। इफ्तिकार चाचा की बात करते हैं, ये कई बार ऊपर आ जाता है, आपने देखा होगा पावर प्ले में सुपर सुपर ओवर, जब सुपर ओवर हुआ हुआ था यूएसए के साथ, तो इफ्तिकार चाचा को मौका दिया गया। इफ्तिकार चाचा ने आके क्या किया, कुछ नहीं किया, तो और फ़खर जमान को मौका दिया गया था। तो इफ्तिकार चाचा को अपनी टीम में ट्राई करना है नहीं करना है, मुझे मेरे अकॉर्डिंग लग रहा है कि जीएल में एक दो टीमों में रख लेना, अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग करे, बाकी आप ड्रॉप कर देना। जीएल टीम में रखना ग्रैंड लीग में, वो भी एक दो टीमों में। बाकी इमाद वसीम की बात करते हैं, इसको आज विकेट मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि यहाँ पे स्पिनर को विकेट मिलता नहीं है, लेकिन वही बात है कि कनाडा प्रेशर में आ जाएगा और इमाद वसीम को विकेट देके चला जाएगा, जैसे केशव महाराज को दिया था वैसे। और ऊपर से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, सामने राइट ही है, तो इसको भी दो विकेट या एक विकेट तो खैर कंफर्म मिलेगा, एक से प्लस विकेट मिलेगा इमाद वसीम, तो रखना है कंफर्म। शादाब खान, पाकिस्तान को कोई भरोसा नहीं शादाब खान को बॉलिंग दे या ना दे। अगर मान लो शादाब खान को बॉलिंग दे दिया तो फिर जीएल की ऐसी की तैसी हो जाएगा, इसलिए कुछ टीमों में शादाब खान को ट्राई करना। बाकी मैं बोलता हूँ कि अगर 10 टीम बना रहे हो, 10 टीम में सिर्फ एक टीम में शादाब खान को रखना, बाकी सारे टीमों में शादाब खान को फ्लॉप करना, क्योंकि शादाब खान का ना बैटिंग आ पाएगा और बॉलिंग तो मिल ही नहीं रहा। अब पता नहीं बॉलिंग मिलेगा नहीं मिलेगा, इंजर्ड था, बॉलिंग दिया नहीं, और शायद आज भी ना दे इसको बॉलिंग। ऊपर से बात करते हैं नसीम शाह, इंडिया के केस में भाई नसीम शाह ने 3 विकेट लिया, ये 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 करने लगा नसीम शाह, लेकिन वही बात है ना, ये ये करने से कुछ होता नहीं है, तुम्हारा बैटिंग डिपार्टमेंट तो चल ही नहीं रहा है। और ऊपर से बात करते हैं, समझना चाहिए नसीम शाह को भी समझना चाहिए कि भाई साहब पिच ही ऐसा है जहाँ पे रन बनाना बहुत मुश्किल है। तो विराट का विकेट ले लिया, इसका मतलब ये नहीं कि बहुत बड़ा तुरम खान बन गया। तो भाई साहब ऐसे वैसे वैसे देखोगे तो थोड़ा सा उम्र वगैरह कम है, ठीक है, तो मैच्योरिटी उतना जल्दी आएगा नहीं, तो वही बात है। लेकिन आज के मैच में Naseem Shah trump card player होगा, पूरा दुनिया इसको कैप्टन बना रहा है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग लग रहा है कि आज नसीम शाह से बेहतरीन कैप्टन जो है ना, सबको लग रहा है कि कनाडा को ना आते ही चटका देगा उसका विकेट, ऐसा मुझे नहीं लग रहा है। मुझे लग रहा है कि नसीम शाह विकेट लेगा आज, 2 से प्लस विकेट लेगा, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी भी आज मुझे लग रहा है तबाही मचा सकता है, शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद आमिर, ठीक है। तो ये 3 बॉलर पे मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है आज, जो कि घातक साबित होगा। सबसे ज़्यादा मुझे घातक लग रहा है शाहीन शाह अफरीदी, ठीक है, 2 नंबर पे नसीम शाह, 3 नंबर पे मोहम्मद आमिर। तो नसीम शाह को भी ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन बनाना है आज के मैच में, इसको पूरा दुनिया बना रहा है, इसलिए मैं बोलता हूँ इसको वाइस कैप्टन बनाना, ठीक है। नसीम शाह 2 से प्लस विकेट लेगा। मोहम्मद आमिर आज ये थोड़ा सा ट्रम्प कार्ड प्लेयर रहेगा, पिछले मैच में इंडिया के अगेंस्ट में 2 विकेट लिया था।
आज ये मुझे मुझे लग रहा है मोहम्मद आमिर तीन विकेट लेगा, तीन विकेट से प्लस मुझे लेते हुए दिखाई देगा। कैप्टन कोई नहीं बनाएगा आमिर को, सब शाहीन और नसीम शाह, बाबर आजम, रिजवान, इसी चार के प्लेयर के पीछे सब पागल रहेगा। मोहम्मद आमिर को कैप्टन आज जरूर बनाना ग्रैंड लीग में कम से कम तीन चार टीमों में, जो कि आपको ग्रैंड लीग आज जिता सकता है। तीन विकेट मेरे अकॉर्डिंग मुझे लग रहा मोहम्मद आमिर लेते हुए दिखाई देगा। बाकी हारिफ राव की बात करते हैं, ये भी आज विकेट लेगा, लेकिन इसका थोड़ा सा ना बैट बॉलिंग थोड़ा सा लेट आता है, तब तक मुझे लग रहा है कि बहुत सारा विकेट गिर गिर गया होगा। तो वहीं पे बात करता है हारिफ राव को मुझे लग रहा है एक विकेट मिलेगा या ज़्यादा ज़्यादा दो विकेट, एक विकेट मुझे लग रहा मिलेगा या तो दो विकेट। शाहीन शाह अफरीदी की बात करते हैं, left arm medium fast bowler, दो एक पहला मैच में तो उसने यूएसए के अगेंस्ट में विकेट नहीं ले पाया था, दूसरा मैच में इंडिया के अगेंस्ट में सिर्फ एक ही विकेट लिया। तो लोग ना शाहीन अफरीदी को कैप्टन नहीं बना रहा, लोग बना रहा नसीम शाह को कैप्टन। मैं तो बोलता हूँ कि अगर आप स्मॉल लीग खेलते हो कैप्टन बनाओ शाहीन अफरीदी को, और ग्रैंड लीग में भी मैक्सिमम टीमों में मैक्सिमम टीमों में शाहीन अफरीदी को कैप्टन बनाओ, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग आज शाहीन अफरीदी कैप्टन होना चाहिए आज आपके मैक्सिमम टीमों में। और उसके बाद अगर आप रिस्की कैप्टन बनाना चाहते हो आज पाकिस्तान का, तो वो मोहम्मद आमिर है। कम से कम चार टीमों में मोहम्मद आमिर को कैप्टन बनाओ और कम से कम दस टीमों में शाहीन अफरीदी को कैप्टन बनाओ, ठीक है। कैप्टन वाइस कप्तान भी रोटेट कर सकते हो, जो कि आपके लिए बेहतरीन कर सकता है। आज के मैच में शाहीन अफरीदी तीन विकेट मुझे लग रहा है, दो से तो प्लस ही विकेट लेके देगा। बाकी अबरार अहमद अगर खेलता है तो स्पिनर खेलेगा नहीं। अब्बास अफरीदी की बात करते हैं जो कि right arm medium fast bowler है, अगर ये खेलता है तो दो दो विकेट हर मैच में लिया है, ठीक है। आजम खान की बात करते हैं, आजम खान को ड्रॉप कर दिया गया था पिछले मैच में और इसके जगह इमाद वसीम लाया गया। और दोनों मैचों में आजम खान फ्लॉप है, लेकिन हो सकता है कि आज शायद आज, आज आजम खान या सैम आयूब को खिला सकता है। सैम आयूब का खेलने का चांस ज़्यादा हाई मुझे लग रहा है आज के मैच में। और सैम आयूब का परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो अभी ऐसे देखोगे तो रिसेंट परफॉर्मेंस उतना खास नहीं है, लेकिन एक मैच में इसने पैंतालीस रन के पारी खेला है और बढ़िया बैटिंग कर लेता है सैम आयूब। अब बात कर लेते हैं कनाडा का जो प्लेयर है, कनाडा का जो प्लेयर है ना उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। कनाडा के प्लेयर में एरन जॉनसन की बात करते हैं। सबसे पहले ओपनिंग बैटिंग करता है, चौदह तेईस तैंतीस ऐसे रन बनाया है। आज मैं आपको बता दूं पंद्रह और पंद्रह से लेके बीस रन के बीच में शायद ये आउट हो जाएगा, ठीक है, एरन जॉनसन तो इंपॉर्टेंट नहीं मुझे लग रहा है। और नवनीत धालीवाल की बात करते हैं, ये भी पिछले मैच में छः का एवरेज रिकॉर्ड है, लेकिन ये कई बार बहुत बढ़िया बैटिंग कर लेता है। आपको बता दो, अगर कर्नाटक की तरफ से जीएल में ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, एक नहीं एक टीमों में ट्राई कर लेना, एक टीमों में, ठीक है, ज़्यादा टीमों में मत करना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि बीस से बीस से पच्चीस पॉइंट दे सकता है ये, बस उससे ज़्यादा नहीं है।
प्रगत सिंह की बात करते हैं, पिछले मैच में अट्ठारह रन का पारी खेला और इसका इक्यावन का एवरेज रिकॉर्ड है, लेकिन पाकिस्तान के अगेंस्ट में चल नहीं पाएगा। निकोलस कीर्तन की बात करते हैं, दो मैच में बेहतरीन पारी खेला है, इसी वेन्यू पे साठ रन पचास रन का पारी खेला है। तो जिस प्लेयर को ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है वही प्लेयर बेहतरीन और परफॉर्मेंस करता है, तो कहीं ना कहीं लोग इनको ड्रॉप करने वाला है निकोलस कीर्तन। मैं बोलता हूँ कि स्मॉल लीग टीम में रख लेना, ग्रैंड लीग टीम में आप ड्रॉप कर देना, क्योंकि मुझे लग रहा है ग्रैंड लीग टीम में ये फ्लॉप जाएगा, ठीक है। चलो आगे हम लोग बात करते हैं मोवा, एस मोवा, इसको ड्रॉप मत करो आज। अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करता है ना, पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग करता है तो एस मोवा को मैं बोलता हूँ रख लो टीम में, जो कि आपके लिए एक तो कनाडा का सेफ प्लेयर आ जाएगा आपके लिए, सेफ प्लेयर एस मोवा। ट्राई कर लेना आज, कम से कम नहीं तो आपको ड्रीम टीम में दिखाई देगा। बस बस मैं इतना ही बोल सकता हूँ, ये ड्रीम टीम में आएगा, ज़्यादा और बातें नहीं करेंगे। दिलप्रीत सिंह की बात करते हैं, पिछले मैच में फ्लॉप था, मुझे लग रहा है आज भी फ्लॉप रहेगा, इस पर हम बात नहीं करेंगे। सैद बिन जफर की बात करते हैं, अच्छा प्लेयर है, लेकिन वही बात है यहाँ पे स्पिनर को हेल्प मिल नहीं रहा, इसलिए सैड सैद बिन जफर विकेट नहीं ले पा रहा है। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि पिछले मैच में विकेट नहीं लिया था, इसने आयरलैंड के अगेंस्ट में एक विकेट लिया है, बट पाकिस्तान के अगेंस्ट में ये विकेट नहीं ले पाएगा और बैटिंग तो इसका चल नहीं पा रहा है और बैटिंग बहुत नीचे है। बट आज मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि साद बिन जफर कैप्टनसी पारी खेलने वाला है, मुझे लग रहा है कि ये भी ड्रीम टीम में दिखाई देगा। बस मुझे लग रहा है यही दो प्लेयर जो है वो ड्रीम टीम में आज दिखाई देगा। बाकी जुनैद सिद्दीकी की बात करते हैं, ये भाई ये भाई बहुत बेहतरीन बॉलर है, ठीक है, जुनैद सिद्दीकी। लेकिन यही बात है यहाँ पे पाकिस्तान, यहाँ पे देखोगे ना, पिछले मैच में इसने विकेट लिया था, लेकिन यहाँ आज विकेट नहीं लेगा क्योंकि यहाँ पे स्पिनर को विकेट मिलता नहीं है। डिलोन हाइलिगर की बात करते हैं, आप इसको ट्राई कर लेना क्योंकि ये फास्ट बॉलर है, ठीक है। अगर पहले बॉलिंग करता है ना, अगर पहले बॉलिंग करता है कनाडा, कनाडा अगर पहले बॉलिंग करता है तो फिर आप हाइलगर को ट्राई करना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। फिर साद बिन जफर को ड्रॉप करके आप हाइलगर को रख लेना। लेकिन अगर पहले कनाडा बैटिंग करता है तो फिर आप मोवा और साद बिन जफर को ही रखना, बस, और किसी को मत रखना। कलीम सना की बात करते हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर, पिछले मैच में विकेट ले सला ले रहा था, लेकिन अगर आज पहले बॉलिंग करेगा कनाडा, टॉस जीत कर अगर पहले बॉलिंग करेगा तो एक विकेट इसको कंफर्म मिलेगा, इसका सिलेक्शन तीस परसेंट है, इंपॉर्टेंट होगा। जे गॉर्टन की बात करते हैं, पिछले मैच में दो विकेट लिया था आयरलैंड के अगेंस्ट में, और ये भी अगर पहले बॉलिंग करा तो एक एक विकेट कंफर्म मिलेगा, एक ही विकेट मिलेगा, ज़्यादा नहीं मिलेगा, एक विकेट, इसको भी एक विकेट मिलेगा, इसको भी मिलेगा, इसको भी, ये तीनों, फिर यही तीन प्लेयर हमारी टीम में रहेगा। फिलहाल मैं यही टीम तीनों प्लेयर को मैं रखा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि आज कनाडा पहले बॉलिंग कर सकता है टॉस जीत के, ठीक है। बाकी अगर देखो ये तीनों को मैं तब रखूंगा जब कनाडा पहले बॉलिंग करे, डिलोन भी रहेगा, कलीम साना भी रहेगा और जेमी गॉर्टन भी रहेगा। लेकिन अगर पहले कनाडा बैटिंग करता है तो फिर हम मोवा के साथ जाएंगे और सैद बिन जफर के साथ जाएंगे, ठीक है।
आगे बाकी बाकी रविंद्र सिंह है, इसका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है। और पठान की बात करते हैं, इसका भी रिकॉर्ड देखोगे एवरेज रिकॉर्ड है। निखिल दत्ता की बात करते हैं, इसका भी रिकॉर्ड एक एक विकेट है, अच्छा है। ऋषि जोशी की बात करते हैं, इसका भी रिकॉर्ड अच्छा है। दोस्तों आप मेरा टीम देखो, मैंने जो टीम बनाया है ना, ये पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग करता है तो उसके आधार पे बनाया है, लेकिन अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करेगा तो फिर टीम कैसा रहेगा वो भी हम आपको यहाँ पे बताएंगे। तो टीम देख लो एक बार, टीम क्या है। सबसे पहले रिजवान है जो कि आज के लिए सेफ है, जो आज आपको विकेट कीपिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट देते हुए दिखाई देगा। जैसे मैंने आपको वीडियो स्टार्ट होने से पहले बता दिया था कि आज पाकिस्तान कनाडा पे सारा गुस्सा निकालने वाला है, क्योंकि ये तो भाई इंडिया से तो जीत जीत सकता नहीं है, ठीक है, एक बार बस गलती से जीत गया था और इंडिया से जीत पाता नहीं है, यूएसए जैसे टीम के साथ हार जाता। अब ये गुस्सा किस पे निकालेगा, कनाडा पे निकालेगा, ठीक है, बस कनाडा पे ही गुस्सा निकाल सकता है। और और एक चीज़ और बता बताता हूँ, पाकिस्तान ना एक काम और करेगा, एक दो चेंजेस कर सकता है, शायद सैम आयुब आ सकता है। अगर सैम आयुब अगर आज आया तो कहीं ना कहीं या तो आजम खान या तो सैम आयुब, क्योंकि अपना नेट रन रेट ऊपर करने के लिए, नेट रन रेट अगर नेट रन रेट ऊपर नहीं किया ना तो पाकिस्तान तो क्वालिफाई कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि ऑलरेडी यूएसए दो टीम जीत चुका है, ऑलरेडी दो टीम दो मैच जीत चुका है, दो मैच जीत चुका है, तो यूएसए और इंडिया तो ऑलरेडी जीत चुका है, तो फिर पाकिस्तान क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। तो पाकिस्तान को क्वालिफाई करने के लिए कनाडा को बहुत बुरी तरीके से हराना पड़ेगा, और तब वो तभी होगा जब पाकिस्तान पहले बॉलिंग करता है। अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग किया ना, तब तो मुझे लगा कि कनाडा की आज खैर नहीं है। आप कमजोर, इतना भी कमजोर मत समझो पाकिस्तान को। हाँ, इंडिया के साथ नहीं जीत पाता है वो अलग बात है, लेकिन आज कनाडा जैसे टीम को आज बुरी तरीके से हराएगा पाकिस्तान। आज ग्रैंड लीग जीतने वाला दिन है, मैं पहले बता रहा हूँ। आज अगर ग्रैंड लीग नहीं जीत पाए ना तो शायद फिर आपको टाइम लग जाएगा। अभी इंडिया का मैच आना पड़े, आ, मैं फिर जीतने का जीतने का मौका मिलेगा, फिर से पाकिस्तान का मैच आएगा तब फिर जीतने का मौका मिलेगा। तो आज ग्रैंड लीग जीत सकते हो, मैं जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे फॉलो करना। लेकिन इसके पहले आपको बताता हूँ, एक ग्रैंड लीग का टीम, एक स्मॉल लीग का टीम Telegram पे दूंगा। Telegram का लिंक वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दिया हूँ, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, वरना आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। At the rate Kumar five zero eight T F C ये सर्च करना, आपको चार लाख के आसपास Telegram चैनल दिखा देगा, उसमें जाके ज्वाइन करना। देखो यहाँ पे फिलहाल मैं रिजवान, बाबर आजम, उस्मान खान को रखा हूँ, ठीक है, तीन बैटिंग डिपार्टमेंट रखा हूँ। अगर पाकिस्तान पहले पहले बैटिंग करता है तो कुछ इस प्रकार का मेरा टीम रहेगा। यहाँ पे हो सकता है कि मैं एक और प्लेयर को रख लूँ, फ़खर जमान, क्योंकि ना पाकिस्तान ना फ़खर जमान जो है ना वो अपने से थोड़ा सा कमज़ोर टीम के साथ ना अच्छा बैटिंग करता है, मैंने देखा है। अच्छा बैटिंग क्या, बस कमज़ोर टीम के साथ ही चल पाता, बाकी चलता नहीं है, और सेंचुरी भी मार देता कई बार। इस पिच पे तो नहीं मार पाएगा, लेकिन तीस चालीस रन भी बना दिया तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बाकी देखो पाकिस्तान के सारे बॉलर रखना भाई साहब, इमाद वसीम तक जाना। शादाब खान को मैंने इसलिए नहीं रखा क्योंकि पिछले मैच में शादाब खान ने बॉलिंग नहीं किया था, लेकिन अगर गलती से बॉलिंग कर दिया तो अगर आप चाहो तो शादाब खान को ट्राई कर लेना, क्योंकि वो इंजर्ड था। शादाब खान अब पता है थोड़ा सा इंजर्ड है, ठीक है, और पिछले मैच में तो लग रहा था खेलेगा भी नहीं, लेकिन मौका दिया। तो अगर शादाब खान अगर पहले बॉलिंग पहले अगर पाकिस्तान बॉलिंग करे, शादाब खान के साथ जाना चाहते हो जा सकते हो। मुझे कोई भरोसा नहीं है कि हो सकता है शादाब खान को भी बॉलिंग दे दे, लेकिन अभी तक मुझे लग रहा है कि शायद बॉलिंग ना दे, यही पांचों लोग बॉलिंग करेगा, ठीक है। लेकिन अगर चाहते हो ट्राई करना तो शादाब खान को रख सकता है। बाकी देखो जेमी गोर्टन, कलीम साना जो कि मेरा डिफरेंशियल पिक है, और, और हाईलेगर ये मेरे टीम में है। ये पहले अगर कनाडा बॉलिंग करता है तो ये तीनों विकेट लेके देगा, और अगर पहले कनाडा बॉलिंग नहीं करता है तो मैं ये तीनों को हटा के किसको रखूंगा पता हूँ? सुनो, ये तो मैं तब रखा हूँ जब कनाडा पहले बॉलिंग करता है, ठीक है। कनाडा अगर पहले बॉलिंग करता है तो ये मेरा टीम रहेगा। अगर पहले पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग करता है, पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग करता है तो फिर वहाँ पे हम अपने टीम में ये इस दोनों को हटा के, जेमी गोर्टन और कलीम साना को हटा के मैं अपने टीम में रख लूँगा। आपको बताता हूँ, एक तो रख लूँगा सबसे पहले जो विकेट कीपर है श्रेयस मोवा, ये रख लूँगा, और साद बिन जफर, क्योंकि आज मुझे लगा साद बिन जफर कैप्टनसी पारी खेल के खेल के अपनी टीम को थोड़ा सा एक ठीक ठाक पॉइंट देने वाला है, ठीक है। ये दोनों को मैं ट्राई कर सकता हूँ। बाकी कैप्टन देखो मेरा टीम का साइन ओ नसीम शाह कैप्टन है, वाइस वाइस कप्तान शाहीन शाह अफरीदी है। मैं ये रोटेट करना चाहता हूँ क्योंकि पूरा दुनिया नसीम शाह को ही कैप्टन बनाया है, क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट में इसने दो तीन विकेट लिया था तो लोगों को लग रहा है कि आज भी ये तीन चार विकेट लेके जाएगा, लेगा विकेट ऐसा नहीं है, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी मुझे आज ज़्यादा मुझे लग, लग रहा है कैप्टन। और हाँ, ग्रैंड लीग टीम में आपको बताता हूँ, अगर आप ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन आज बनाना चाहते हो, रिस्की कैप्टन, रिस्की कैप्टन, तो मैं बोलता हूँ मोहम्मद आमिर को आज जरूर बनाओ ग्रैंड लीग में कैप्टन, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आज के मैच में मोहम्मद आमिर को अगर मौका मिला ना तो एक ही ओवर में ये कित, कितना विकेट लेगा आप सोच भी नहीं सकते हो। तो मोहम्मद आमिर आज मुझे लग रहा है जीएल के लिए ट्रम्प कार्ड कैप्टन है। और रिजवान, क्योंकि रिजवान बैटिंग, विकेट कीपिंग और बैटिंग दोनों कंफर्म बहुत बेहतरीन करेगा, बाबर आजम से ज़्यादा अच्छा करेगा, ठीक है। बाकी कोई चेंजेस हुआ तो फाइनल टीम मैं Telegram पे दूंगा, Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दिया हूँ, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ एक लाइक जरूर करना। मिलते हैं स्टूडियो में, जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।